हेलो दोस्त, virtuous चैनल में आपका स्वागत है। एसबीआई जूनियर एसोसिएट 2024 का आज मेंस का जो फाइनल रिजल्ट है वो आपका डिक्लेयर हो गया। आप लोगों ने देख भी लिया होगा रिजल्ट। कुछ बच्चों का सिलेक्शन हुआ, कुछ का नहीं हो पाया। अब की बार कुछ रेशियो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा रखा था फाइनल सिलेक्शन एंड प्री का, तो इसकी वजह से काफ़ी बच्चे ऐसे रह गए जो सिलेक्शन का वेट कर रहे थे, नहीं हो पाए। तो उसके लिए तो मैं तो ये कहना चाहूँगा कि जो भी आगे अपकमिंग एग्जाम्स हैं आर आर बीज की, उस पर कॉन्सेंट्रेट कीजिए, इसको भूल जाइए। सेकंड, अभी जिन बच्चों को उम्मीद है कि मेरा जो सिलेक्शन नहीं हुआ फाइनल, बट मैं बहुत नज़दीक हूँ, उनको स्कोर कार्ड को लेके काफ़ी ईगरनेस है और साथ ही फर्स्ट वेट लिस्ट का, तो आज का सेशन उसी के लिए है। तो अगर अपने लास्ट ईयर का देखें थोड़ा सा, 2023 में जो आपका मेंस का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ टेंथ मार्च को और स्कोर कार्ड हुआ उसके तीन दिन बाद थर्टीन मार्च को आपका स्कोर कार्ड रिलीज हो गया। तो स्कोर कार्ड आप ये मान के चलिए कि अगले दो तीन दिन से लेके चार पांच दिन तक कभी भी आ सकता है। मतलब आप उम्मीद करें कि हो सकता है आपको कल ही देखने को मिल जाए, परसों देखने को मिल जाए, दो दिन छोड़ के मिल जाए। जैसे आज ट्वेंटी सेवन थे जून को आपका रिजल्ट आया है, तो हो सकता है आपको थर्टीन जून तक ये स्कोर कार्ड इसका देखने को मिल जाए। स्कोर कार्ड उससे आपको थोड़ा सा ये अंदाजा हो जाएगा कि मैं लेट कितना कर रहा हूँ, मतलब जो फाइनल सिलेक्शन और मेरे बीच में गैप कितना रहेगा। अब जिन बच्चों का गैप कम रहेगा उनको ईगरनेस किसको लेके रहेगी, वेट लिस्ट की। तो फर्स्ट वेट लिस्ट कब होगी, तो आप देखिए मोटा मोटा इसमें जो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है, जो दो तीन दिन में आपका स्कोर कार्ड आ जाएगा, उसके बाद करीब करीब दो महीने का टाइम इसमें लग जाता है, करीब करीब टू मंथ्स का टाइम लग जाता है इसमें दो इसमें ज्वाइनिंग, जिसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होता है, डीवी होता है, मेडिकल होता है, और जिन बच्चों की ज़रूरत होती है एलपीटी की, उसमें एलपीटी भी जो वहाँ की जो लैंग्वेज होती है लोकल, उसका प्रोफिशिएंसी टेस्ट जो आपका लेते हैं कि भाई आपको वो वहाँ की जो लैंग्वेज है वो लिखना, पढ़ना, बोलना आता है या नहीं आता, तो ये प्रक्रिया, और फिर उसके बाद में फाइनल ज्वाइनिंग आपको मिल जाती है, फाइनल ज्वाइनिंग। तो लास्ट ईयर का अगर आप देखें तो जो फर्स्ट वेट लिस्ट निकली थी वो थर्टी फर्स्ट जुलाई को निकली, इकतीस जुलाई। अब जैसे फाइनल ज्वाइनिंग जैसे दो एक महीने तो इसमें चलेगी भाई आपके जो जून तो वैसे ही जा चुका, जुलाई और अगस्त अपने मान के चलें कि फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर में जो पॉसिबिलिटी है, फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर में आपकी ज्वाइनिंग हुई। फ़र्स्ट वीक ऑफ़ सितंबर ये आपको ज्वाइन ज्वाइनिंग मिल गई। अब इसकी ज्वाइनिंग के बाद में जो बच्चे, जैसे बहुत बच्चे ऐसे होंगे जो डीवी मेडिकल अटेंड नहीं करेंगे, कुछ ऐसे जो डीवी मेडिकल करके एलपीटी नहीं करेंगे, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो एलपीटी में सक्सेस नहीं हो पाएँगे। हालाँकि उनको एक्सटेंशन मिल जाता है, वो वैकेंट सीट नहीं रहती है, अगर वो एक्सटेंशन लेना चाहते हैं। अगर उन्होंने नहीं लिया एक्सटेंशन, वो एलपीटी में बैठे ही नहीं या बैठ के जैसे उन्होंने फर्दर ज्वाइन ही नहीं किया, तो अदरवाइज़ ज्वाइनिंग दे देंगे और एक्सटेंशन दे देंगे साथ कि भाई आप दोबारा एलपीटी आप दे सकते हैं। तो बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जो एक से ज़्यादा एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हैं और उनका एक से ज़्यादा एग्ज़ाम में फाइनल सिलेक्शन हो जाता है। जैसे किसी का पीओ में हो गया, वो पीओ में चले गए, या किसी एसएससी में वो एसएससी में चले गए, या और स्टेट गवर्नमेंट की सर्विसेज में भी, जैसे आजकल इंजीनियरिंग कैडर के बच्चे सबसे ज़्यादा आ रहे हैं बैंक बैंक्स में, और उनका किसी अपने इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में हो गया, उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, तो ऐसे बहुत बच्चे होते हैं। तो वो वेट लिस्ट उस पर निकलती है। जैसे ज्वाइनिंग आपकी first week of September joining हुई, तो अपने ये मान के चलें कि first week of October earliest जो है फ़र्स्ट वीक ऑफ़ अक्टूबर में अपने क्या देखने को मिल सकता है, first wait list. First week of October में अपने को फ़र्स्ट वेट लिस्ट देखने को मिल सकती है। वो कितनी बड़ी होगी, कितनी छोटी होगी, ये state to state, category to category ये वेरी करेगी, राइट। भी उस पर्टिकुलर कैटेगरी के उस स्टेट में कितने बच्चों ने ज्वाइन नहीं किया, उस पे उन वैकेंसीज के अगेंस्ट वो उनको वेट लिस्ट में कॉल करें। तो आज के सेशन का मेन मोटिव यही था कि आप जो भी बच्चे स्कोर कार्ड का जो, तो दो तीन दिन में स्कोर कार्ड रिलीज़ हो जाएगा और उसके बाद आप ये मान के चलिए कि अपने अर्लीस्ट जो पॉसिबल है वो फ़र्स्ट वीक ऑफ़ अक्टूबर, हो सकता है सेकेंड वीक में निकले, but earliest first week of October तक वेट लिस्ट फ़र्स्ट रिलीज़ होनी चाहिए कि दो एक महीने के टाइम कम से कम ये लेते हैं ज्वाइनिंग तक। और ज्वाइनिंग के बाद में आ, वो उसको पूरा ये कंपाइल करते हैं कि भी कितने बच्चों ने ज्वाइन नहीं किया, उसके बाद वो वैकेंसी रिपोर्ट जाती है और फिर वो वेट लिस्ट डिक्लेयर होती है। ठीक है, तो चलिए मैं एक बार फिर जो भी बच्चे इस एग्जाम को क्रैक कर पाए, फाइनल सिलेक्शन ले पाए, उनको चैनल की पूरी टीम की तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएँ। और अब जो भी बच्चे सेलेक्ट हुए हैं और जिनको एलपीटी देनी है वो अपने उस सब्जेक्ट की प्रिपरेशन में चलिए, that's all for today session. Have a nice day.